Good morning students, आज की कक्षा में हम अपनी पाट पुस्तक में संकलित एक नए अध्या को पढ़ने जा रहे हैं यह हमारे पाट पुस्तक का चेप्टर नमबर 7 है और आज की कक्षा का हमारे विशे है सपने सपने एक कवीता है और इस कवीता के रजेता कौन है आएए जानते हैं इस कवीता के रजेता आसा सादेर जी है आसा सादेर जी ने विभीन विशेओं से अलग एक नए कवीता को हमारे सामने प्रस्तुत किया है उन्होंने बच्चों की मानसिक्ता को पाठकों के सामने समक्ष रखा है बच्चे जो सपने देखते हैं उन सपनों का क्या महत्व है उन सपनों का क्या लक्ष है इन विश्रों को उन्होंने हमारे सामने प्रस्तूत किया है चलते हैं कवीता की सुरुवात की ओर तो कवीता की सुर्वाज से पहले पाट के परिचे को देख लेते हैं पाट के परिचे में उन्हेंने कवीता के मुख बातों को हमारे सामने प्रस्तुत किया है सपने हमारी उन अकांचाओं अकांचाओं का मतलब होता है चाह या इक्चा के प्रतीक हैं जो हमारे जीवन का लक्ष होती है, सपने क्या होते हैं, वो हमारे इक्षाओं के प्रतिक होते हैं, जो हमारे जीवन का लक्ष हैं, जो हम बनना चाहते हैं, उन्हें प्राप्त करने के लिए हमें निरंतर प्रयास करने के अवशकता होती हैं, हम सब एक सपना देखते हैं, अप हमारे जीवन का लक्ष है और प्रयास करनी के अवशकता होनी चाहिए हमें लक्ष को पाने के लिए तो इन विशों को उन्होंने हमारे सामने प्रस्तुत किया है आज चित्र के माधम से देख सकते हैं कुछ भालक चित्रकार बनना चाहते हैं कोई फुटबॉल में फुटबॉ तो अलग-अलग बिच्चों के अलग-अलग सपने होते हैं आप सब के कौन-कौन से सपने इस कविता से अपने सपनों को जोड़कर आज हम देखेंगे तो चलते हैं सपनी कविता की सुर्वात की और आप सब भी अपने अपने सपनों के बारे में इस कवीता के साथ जरूर सोचे कवीतरी क्या कहना चाह रहे है सपने तो मुझको तुमको हम सबको आते हैं ये पूछ रही है कवीतरी कि सपने तुमको मुझको सबको आते हैं क्या सपनी देखनी से ही सपनी सच हो जाते हैं तो हमारा जवाब होगा नहीं क्योंकि सपनी देखना ही बड़ी बात नहीं है सपनों पर निरंतर प्रयास करना बहुत बड़ा कारे हैं हम सपनी तो सबको आते हैं वो कह रही हैं सपनी तो मुझको तुमको हम सबको आते हैं इस मनुष्य जाती में जितनी भी लोग हैं सभी को सपनी आते हैं क्या सपनी देखनी से ही सपनी सच हो जाते हैं तो हमारा जवाब है नहीं सपने देखने से सपने सच नहीं होते सपने को देखना नहीं सपने को पूरी करना भी हमारा कर्तब है उसके लिए हमें निरंतर प्रयास कने के अवशकता होती है सपने वो नहीं बंद आखों से जो ही देखे जाते हमें आसा सहदेजी बता रही है कि सपनी वो नहीं जो हम लोग बंद आखों से देखते हैं अभी तक हम जानते थे कि सपनी क्या होते हैं जो हम लोग रात में जो सपनी देखते हैं वही सपनी होते हैं परन्तु आसा सहदेजी ने उन सपनों को सपना नहीं माला है उन्होंने कहा है सपनी वो नहीं जो बंद आखों से देखे जाते हैं जो हम लोग बंद आखों से जो सपने देखते हैं वो सपना नहीं होता है सपना सपनी क्या होते हैं जो हम लोग सपनी तो रंग विरेंगे खुली आख्रा भर्माते भर्माते का मतलब होता है प्रमित करना अर्थात सपने वो होते जो हम लोग खुली आखो से देखते हैं अर्थात जो हम अपने लक्ष के लिए सपने देखते हैं वही सपनों का हमारे जीवन में मात्व है तो यहां आसा सहदेजी ने भी खुली आखों से सपने को ही सपना माना है जो हम लोग रात को सपने देखते हैं, परियों को सपने में देखते हैं, रंग भी रंगे, तितलियों को देखते हैं सपने में उन सपनों का कोई महत्वनी है सपने तो वो होते हैं कवित्री के अनुसार जो हम लोग दिन में खुली आँखों से अपने लक्षी के लिए सपने देखते हैं वही सपनों का हमारे जीवन में महत्वन है सपने वो जो रंग विरंगे खुली आँखे भरमाते सपने तो वो होते हैं जो हमारे आखों में रंग विरंगी चमक लेकर आए वो सपने ही जो हम लोग लक्ष के लिए देखे वही सपने सपनी होते हैं सपनी आख के यहां तिसरी पंक्ती को अरबढ़ते हैं खुली आख के सपने ही तो नींद उड़ाते हैं अर्थात, सपने जो खुली आंखों से हम अपने लक्षे के लिए जो सपने देखते हैं, हम कुछ बढने के लिए जो सपने देखते हैं, वही क्या करते हैं, हमारी नींद उड़ाते हैं, हमारा चैन उड़ा देते हैं, हमको अपने लक्षे को आगे बढने के लिए पेड़ित करते रहते हैं, तो खुली आखो के ही सपने जो हम लक्षे के लिए देखते हैं अपने सपने, वो हमारी नीन तक उड़ा देते हैं, आप लोगों ने देखा होगा, कि जो भी आपने aise appears ka interview देखा होगे उसमें देखा होगे, कि उन लोगों के पताते हैं वो कितनी कंदे कंदे पढ़ाईयां करते हैं कितनी मैनत करते हैं क्यों अपने लक्ष को पूरा करने के लिए तो आपके अपने सपनें में भी आपने कोई लक्ष के लिए सपना देखा है तो उसको पूरा करने के लिए आपके भी जो नींद है वो क्या है उड़ जाती है आपको भी कुछ बनना होगा अपने जीवन में तो आपके सपनी उसे सूने नहीं देंगे आपको दिन दात उसकी पीछे मैनत करनी पड़ेगी तब जाके वो सपने आपके पूरे हो सकते हैं तो खुली आख के सपनी से ही तो नींद उड़ाते हैं कवित्री बता रहे हैं खुली आखो के ही सपने तो हमारे नींद उड़ाते हैं क्या सपनी देखनी से ही सपनी सच हो जाते हैं कवित्री हमसे फिर परशन कर रहे हैं क्या सपनी देखनी से ही सपनी पूरी हो जाते हैं तो बिल्कुन नहीं सपनी को पूरा करने के लिए हमें निरंतर हर रोज हर समय प्रयास करने किया वाज सकता है अपने सपनों के लिए जो सपने हम देखते हैं उनको पूरा करने के लिए हमें कड़ी मैनत और परिश्रम की अवशकता होती है और वो सपने जो हैं हमको ना हमारी नीन जोड़ा देते हैं हमारी नीन हमारा सपना जो है हमको नीरंतर आगे बढ़ने के लिए पेरीत करते रहता है अगले भाग की और बढ़ते हैं सपनों में आकर विचारों की होती ताका जाकी यहां कवित्री बतारी की सपनी जो होते हैं उसमें तरह तरह की विचार होते हैं जैसे कि आप सब को अपने जीवन में डॉक्टर बनना है इंजिनियर बनना है विज्ञानिक बनना है वो क्या होता है वो सपनी आपके तरह तरह की रंग बिरंग की विचार लाते हैं आपके जीवन में और ताका जाकी ताका जाकी का अर्थ होगा कि ये सपने आपको ब्रहमित करते हैं आपको तरह तरह की रंग बिरंगी दुनिया दिखाते हैं तो इन सपनों के आपको बढ़ने के लिए तरह तरह की विचार भी आपके मन में आते हैं सपनों में ही नई ज्यान की पुस्तक माची जाती को पढ़ना है कितना ग्यान प्राप्त करना है यह आती चीज़ें नहीं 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 झौन की चीज़ें हमें सब्सक्राप्त करकर अपने लक्षी की और हम और बढ़іशी में की लिए पेरित करते रहते हैं अगले भाग में सपनी ही तो नव निर्मान की रह दिखाते हैं सपनी ही तो नव निर्मान यहां कहने का ताथ पर क्या है नव निर्मान का होता है मतलब है नया निर्मान करते हैं निर्मान करना और कैसे निर्मान करना रा का मतलब होता है रास्ते तो सपने जो होते हैं हमारे सपने ही सपनों की निव पर हमारे निर्मान के लिए क्या होता है सपने ही तो नव निर्मान की राह बना दिखाते है तो सपने क्या करते हैं हमें नए रास्ता हमारे नए मोड को हमें दिखाते हैं ताकि जैसे कि हमें इंजिनियर बनना है तो ये नया जो रास्ता है इंजिनियर बनने का ये हमें क्या करते हैं नय रास्ते सपने जो हमें दिखाते हैं सपने तो मुझको तुमको हम सबको आते हैं पर सपने को पूरा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा निरंतर मेहनत करन पड़ेगा तब हम अपने सपने को पूरा कर सकते हैं बिना हम प्रयास करें अपने सपने को पूरा नहीं कर सकते हैं तो कवितरी ने कैसे सपनों की बात की है कवितरी ने खुली आखों से सपनों की बात की है इन सपनों का कोई उदेश नहीं होता है परन्तु जो हम अपने लक्षे के लिए सपने देखते हैं उन्ही सपनों का हमारे जीवन में महत्वर है तो हम लोग देखेंगे अगले भाग में क्या बताया जा रहा है अगले भाग में देखते हैं सपनी सच करने को पहले सपनी होनी चाहिए कवित्री बता रही कि सपनी को सच करने से पहले क्या होना चाहिए सपनी होनी चाहिए सबसे पहले अगर हमको कुछ बनना है तो उसके लिए तो हमारे एक सपना होना चाहिए न कि हमें क्या बनना है अगर आप लोगे से पूछा जाए क्या बनना है आप सब को तो आप सब बताओगे मुझे डॉक्टर बनना है किसी को इंजिनियर बनना है किसी को पुलिश बनना है तो आपको बताया जा रहा है कि सपने को देखने से पहले सच करने से पहले हमें क्या करना चाहिए सपनी होने चाहिए आप से अगर पुछा जाए आपके क्या सपनी है अगर आप बोलेंगे मेरे कोई सपना ही नहीं है तो आप उस सपने को पूरा कैसे करेंगे तो सबसे पहले सपनों को सच करने के लिए आपके पास सपनी होने चाहिए सपनी सच करने के पहले सपनी होनी चाहिए ठीक उसी प्रकार फल खाने के अगर तमन्ना हो तमन्ना करत होता है इक्षा अगर हमें जी फल खाने के इच्छा हो तो बीच तो बोने चाहिए तो उसके पहले हमें क्या करना चाहिए? बीच बोने चाहिए अगर हम लोग मेहनत ही नहीं करेंगे और सिर्फ सपनों में देखते रहेंगे कि हमें ये बनना है वो बनना है तो उस तरह के सपने पूरे नहीं होते हैं सपने को पूरा करने के लिए मेहनत करनी आउशक है अगर आज हम लोग मेहनत करते हैं तो कल हम कुछ बन सकते हैं तो वही कहा जा रहा है कि फल खानने के अगर इच्छा हो तो हमें कि आप सबसे पहले बीच बुणना चाहिए अगर हम बीच ही ने बुणे तो फल कैसे खा सकते हैं नहीं खा सकते हैं उसलिए आसर सादेजी ने सपनों को महत्व देते वे कहा है कि सपनी सच करने से पहले आपके पास सपनी होनी चाहिए अगर आपके पास सपनी ही नहीं है तो सपनों का कोई मतलब ही नहीं है अगर सपने को अगर आपको पूरा करना है अपने लक्ष को इससे पहले सबसे पहले आप सपना देखे उसी प्रकार जैसे बीच फल खाने के चाओ तो इससे पहले बीच बोना बहुत जरूरी है अगर बीच ही नहीं बुलेंगे तो आप फल कैसे खा सकते हैं आगे भाग में बताया जा रहा है इससे पहले हम थोड़ा सा इकबर रिविजन कर लें कवित्री ने यहाँ पर सपनों को महत्व दिया है सपनों को कैसे सपनों को जो खुली आँखों से हम सपने देखते हैं उनका महत्व उन्होंने इस कवित्रा बता है वो बता रही है सपनी तो मुझको तुमको हम सबको आते हैं क्या सपनी देखने से ही सपनी सच हो जाते हैं कवित्री हमसे पूछ रही है कि सपनी तो हम सबको आते हैं परन्तो सपनी को सपनी तो देखने ते ही हैं पर सपनी देखने से ही सच हो जाते हैं सपनी को देखने से ही सपनी सच नहीं होते हैं उसको पूरा करने के लिए हमको मेहनत करने क्यावाज सकता है सपने वो नहीं बंद आँखों से जो देखे जाते हैं कवित्री बता रहे हैं कि सपने जो वो नहीं जो हम लो रात को देखते हैं सपने वो होते हैं जो हम लोग खुली आँखों से जो हम आख सपने देखते हैं जो हमारी खुली आखों में जो सपने तैरते हैं वही हमारे सपने सच होते हैं खुली आखों के सपने ही तो नींद उड़ाते हैं जो हमारे लक्षे के लिए सपने देखते हैं वही तो हमारे नींद उड़ाते हैं क्या सपने देखने से ही सपने सच हो जाते हैं तो सपने देखने से ही सपने सच नहीं होते हैं उनको पुरा करने के लिए हमें कड़ी मेनद क्या हो सकता है सपनों में आकर विचारों की होती ताका जाकी सपने में आकर ने ने विचार की आता का जाकी हमारे सपनों में होती है सपनों में ही ने निर्मान की पुस्तक बाची जाती है जब हम कोई लक्षे के लिए सपने देखते हैं तो उसमें तरह तरह की पुस्तके हम कैसे तरह से अपनी त्यारी कर सके कैसे अपने लक्षों को पूरा कर सकते कैसे अपने ज्यान का विकास कर सकते क्या पढ़ने से हमारे ज्यान का विकास हो इस तरह की बाते हमारे दिमाग में आती है हमारी मस्टिक्स में आती है इस तरह की बाते है तो आप सब भी अगर कोई सपना देखते हैं तो सुचते हैं कि हमें कैसे पढ़ाई करनी हैं, कैसे अपने लक्ष को पुरा करना हैं, इन से बातों को कवित्री ने महातो दिया है, सपने ही तो ननिनमान की रा दिखाते हैं, सपने जो होते हैं, नए रास्ते का निर्मान करने में सहायता करते हैं, जो हमारे लक्ष तक हमको पहुचा सके, सपनी तो मुझको तुमको हम सबको आते हैं, कभी तरी फिर बोरिये, सपनी तो हमको तुमको सबको आते हैं, पर सपनी देखने से ही सपनी सच नहीं होते हैं, कड़ी मेहनत के अवशकता है, सपनी सच करने से पहले सपनी होने चाहिए, सपनी को सच करने से पहले क्या होना चाहिए सपनी होने चाहिए जिस करकार फल खाने के अगर तमन्ना हो तो हमको सबसे पहले मेनत करने चाहिए आने की बीच बोने चाहिए तब ही तब हम फल खा सकते हैं फल का आनन ले सकते हैं अगले भाग में हम देखते हैं सपने ही सपनों की नीपर पैर जमाते हैं कहने काता क्या अतात पर है कि सपने ही तो सपनों की नीपर पैर जमाते हैं अगर हमने कोई सपना देखा है तो हम क्या करते हैं अपने सपने पर अगर हर दिन मेहनत करें तो हमारे सपने की निव जो है वो क्या होती त्यार हो सकती है जैसे सपने ही सपनों की निव पर पैर जमाते हैं इस पंक्ति का क्या अतात पर है कि हमारे सपने ही हमारे उस सपनों की निव को मजबूत बनाते हैं जो हम देखते हैं जैसे के हम इंजिनिया डॉक्टर बढ़ने का सपना देखें तो हमें क्या करते हैं यह सपने मजबूत बनाते हैं यह सपने हमको आगे बढ़ने के लिए पेलित करते हैं सपने देखने के बाद ही तो हम उड़े पाने के प्रयास करते हैं अथाज कुछ पाने के लिए उसके भारे में सोचना जरूरी है कवीत्री का कहने का दात पर है कि सपनी क्या करते हैं हमें सपनों अपने लक्ष को पूरा करने के लिए ये हमें मजबूत बनाने का कारे करते हैं पैद क्या सपने देखने से सपने सच हो जाते हैं तो सबनी देखने से सच नहीं होते, सबने ओपर गड़ी मेहनत की आशरता होती है यहां उन्होंने बच्चों को पेरिद किया है अपने लख्च को पाने के लिए अपने सबने को पूरा करने के लिए यदि चाहते हो जीवन में बड़ी उचाई पाना कदम बढ़ा कर आगे फिर ना पीछे को ले आना कहने का ताथ पर है कि यदि तुम जीवन में कुछ बढ़ा पाना चाहते हैं अपने जीवन उचाए को पाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए कि कदम बढ़ा कर आगे पीछे फिर ना पीछे को ले आना कभी भी अपने कदम पीछे नहीं लाना चाहिए जिस प्रकार हमने सलीम अली को देखा था कि सलीम अली पक्शी भी जानी थे उन्होंने पक्शीों को जाचने के लिए निरंटर मेहनत किया था और किस प्रकार वो नदी, पहार, जर्नी, जंगलों का फिकर ना करते हैं वो निरंतर आगे बढ़ते जाते थे किसी भी कटनाई पर आने पर भी वो घबडाते नहीं थे तो कवित्री भी उसी तरह बच्चों को कहती है कि आपके जीवन में भी कोई कटनाई आए कोई भी संकटा उससे घबडाएं नहीं अपनी कित कदम जो है, वो कभी पीछे नहाटा है अपने लक्चे के लिए आगे बढ़ते जाएं और कभी भी अपने को पीछे न, अपने लक्चे से पीछे नहाटा है क्यों कि जिस तरह से हम अगर अगर अपने लक्ष से हार जाएंगे तो वो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाते हैं तो उन्होंने आगरा किया है बच्चों से कि कभी भी अपने कदम पीछे मत अटाईएगा आगे बढ़ते कदम ही परिवर्तन की राह बनाते हैं अगर हमनों निरंतर परिश्रम करेंगे आगे बढ़ते जानेंगे तो हमारे परिजीवन में भी अवश्य ही परिवर्तन आएगा हम भी अपने जीवन में सफल हो पाएंगे यह हमारे जीवन में परिवत्न की राह का मतलब है रास्ति को बनाते हैं फिर कवित्री बोरिये सपनी तो मुझको तुमको सबको आते हैं सपनी तो हम सबको आते हैं पर कर सपने पूरा करने के लिए हमें क्या करना चाहिए निरंतर महनत करने यह चाहिए सपने पूरे करने को तुम जान लगा दो सारी सपने को पूरा करने के लिए तुम अपनी जी जान लगा दो अपनी महनत लगा दो अपना सारा परिश्रम लगा दो असंभव को संभव करने की पूरी रखो त्यारी जो चीज असंभव हो जो कोई न किया हो वो कारे तुम संभव करके अपनी त्यारी पूरी रखो ताकि हम लोग अपने सपने को पुरा कर सके उस सपनों से ना खबड़ा के ना ड़कर अपने सपनों को आगे बढ़ा सके अपने सपनों को पुरा कर सकते असंभो को संभो करने की पूरी रखो त्यारी अपनी त्यारी मिशा पूरी रखो जो कार असंभो हो उसको संभो करके दिखाओ नई सोच से नई जोज से इन सपनों को कैसे पूरा करेंगे हम नई जोज से नई सोच के साथ कदम बढ़ाते हैं क्या सपनों देखने से ही सपनी सच हो जाते हैं हम क्या करेंगे जीवन में सफलता पाने की या वस्तक है पहले लक्ष का निधारन करना और उसे पूरा करने के लिए नए जोस और नए सोच के साथ अपनी लक्ष को पूरा करना और हम नए जोस के साथ नए उमंग के साथ अपनी लक्ष में जी जान लगा दे और अपनी कदम बढ़ाते जाएंगे तब देखो हम अपने लक्ष तक आसानी से पोहू सकते हैं फिर कवित्री कह रही है कि सपने दिखने सरही सच हो जाते हैं तो सपने पूरा करने के लिए हमें निरंतर महनत कने चाहिए तभी हम लक्ष को पूरा कर सकते हैं यह कवित्र आप लगों को कैसे लगी आप सब भी अपने सपनों को पूरा करने का मतलब समझ गए कि सपनी जो आज तक आप देख रहे थे उन सपनों का कोई महत्व नहीं है परमति जो आप अपने लक्ष के लिए सपनी तो सपनी का अपना ही महत्व हता है और सपनी को किस प्रकार पूरा करना ये हमारे हाथों में है जीवन में सफलता पाने के लिए अवस्दक है अपने लख्चों को चुरूर पुरा करना एक नई उमंग के साथ सपनों का एक महत्व है कि सपनों को पुरा करने के लिए परिस हमारे पस सपनी होने चाहिए कवित्री ने ये भी बता है कि सपनी जो होते हैं सपनों की निव पर पैरपस जमाते हैं तो हमारे सपनी जो हैं हमारे उन सपनों की निव होते हैं को मजबूत करते हैं सपनी जो होते हैं हमको और आगे बढ़ने के लिए पेरिद करते हैं जो हम देखते हैं सपनों में, सपनों देखनी के बाद जो हम उन्हें पाने के प्रियास करते हैं, मेहनत करते हैं, अध़त कुछ पाने के लिए उनके बारे में सोचना जरूरी होता है, उस सोच को हम अपने सपनों को बढ़ने में, अपने सपने को पाने में सहायक पाते हैं, तो कुछ कठीन सब्दों को देख लेते हैं आज के कक्षा में कुछ कठीन सब्दे जो हैं वो हैं खुली आँखों का मतलब है जाकती हुई आँखों का बर्माते का अतोता ब्रहमित करना वाचना का अतोता पढ़ना नव निर्मान का अतोता नया निर्मान तमन्ना को ता इच्छा जान लगान मतब पून प्रयास करना पहला हमारे प्रश्ण है वास्ता में सपने किसे कहते हैं वास्ता में सपने हमने भी पढ़ा जो खुली आँखों से हम देखते हैं वही हमारे सपने होते हैं किस प्रकार के सपने हमारी नींद उड़ाते हैं तो खुली आँखों से देखे जाने वाले सपने हमारे नींद उड़ाते हैं सपने सच करने के लिए हमें क्या करना चाहिए सपने सच करने के लिए हमें पूरी जान लगा देनी चाहिए हमें किस प्रकार आगे बढ़ना चाहिए हमें नई सोच और नई जोस के साथ आगे बढ़ना चाहिए कवीता में सपनी से क्या भी प्राय है उच अकान चाहे विचारी अकल बना तो उच अकान चाहे सपने किसकी राह दिखाते हैं नए सपनों की नवनिर्मान की परवत्तम की तो नवनिर्मान की हमने जाना था और यह आपका ग्रीकार है इस पंक्तियों कविता की पंक्तियों को अपने ग्रीकारे में आप रखेंगे तो आज की कख्षकों मैं ही विराम देती हूँ आप सब को ये कवीता कैसे लगे इस कवीता का भ्यासम करेंगे अपने ग्री कारे में आज की कक्षा को मैं ही विराम देती हूँ धन्यवाद